सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। वैसे वीडियो एडिटिंग करनी मुझे नहीं आती, लेकिन एक ये जो डिवाइस है ना, इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। रवि मनालिया जैसे लोग इस डिवाइस को ऐसे बंद करके भेजते हैं और कुछ भी बताते भी नहीं है किसी को भी इसको कैसे लगाना है। उनसे ख़रीदो तो ही वो बताते हैं। बाकी इस डिवाइस के अंदर क्या है और BS6 bike जो होती है उसके अंदर ये डिवाइस लगाना ज़रूरी है या नहीं है, इसके बारे में भी बात करेंगे। BS6 bike three wire 2 wire, लोगों को इन्होंने उलझा के रखा हुआ है कि 2 wire में ये लगेगी, 3 wire में ये लगेगी, लेकिन आज इसका निचोड़ मैं आपको इसको तोड़ के इसके अंदर क्या है ये दिखाता हूँ। अभी देखिए आप को हमने थोड़ा सा तोड़ा है, आप ये देखते जाइए, धीरे धीरे करके देखते जाइए भी इसमें क्या चीज़ है और आपको मैं पूरी जानकारी दूंगा। ये देखिए इस डिवाइस को है ना, मैंने ऊपर से खुर्च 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 काफ़ी टाइम लगा वीडियो बनाने के लिए, इतना मेरा मन नहीं था, लेकिन लोगों को इन्होंने ना इससे उलझा के रखा हुआ है, इसलिए मेरे को ये वीडियो बनानी पड़ी। आपको दिखाना ज़रूरी था कि इस डिवाइस के अंदर ऐसा क्या होता है कि रवि मनालिया जैसे लोग ही इस डिवाइस को बेचते हैं, बाकी कोई दूसरा मिस्त्री इसको ना तो उनको पता है भी, और वो उलझे रहते हैं कि इसके अंदर ऐसा है क्या। चलो हम दिखाते हैं आपको इसके अंदर क्या है। ये देखिए इसके अंदर दो तो निकली है ये, और एक रिले और है अभी आपको ये देखिए, ये तीन रिले लगी हुई है इसके अंदर, बाकी कुछ भी नहीं है। और रिले का काम क्या है और तीन रिले क्यों लगा रखी है, ये बात भी मैं आपको पूरी तरह से खुल के बताऊंगा। और आप बिना इस रिले के, बिना इस डिवाइस के भी अपनी बाइक को चला सकते हो, गैस पर और पेट्रोल पर भी। बने रहिए हमारे साथ। देखिए इस रिले का काम क्या होता है ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। वीडियो जो मैं बना रहा हूँ ना उसके अंदर मेरे को एडिटिंग वगैरह करनी नहीं आती है, नहीं तो अगर ये रवि मनालिया जैसे लोग हैं ना, इनसे पहले से मैं गैस किट लगवा रहा हूँ अपने फतेहाबाद हरियाणा के अंदर। पर प्रॉब्लम ये है कि मेरे पास दूसरा बंदा नहीं है और मैं एडिटिंग करना इतना जानता नहीं हूँ। हम आपको बताते हैं कि 2 wire की जो बाइक होती है ना, उसके अंदर ये चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उनमें से आप है ना किसी एक तार को काट के बीच के अंदर उसके स्विच लगा दो और आपकी बाइक पेट्रोल पे और गैस पे दोनों पे बढ़िया चलेगी। अभी 3 wire की जो बाइक आ रही है तो उसके अंदर हम क्या सोचते हैं कि एक तो प्लस माइनस का तार होता है, तीसरा तार होता है सेंसर का, एक तार किसी को भी हटाओ, हटाते ही अपनी बाइक अपनी बाइक का प्लग में करंट जाना बंद हो जाता है और अपनी गाड़ी गैस पे नहीं चलती है। पर इसका हम सोल्यूशन अभी आपको करके दिखाएंगे, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। हम आपको देखिए रिले का काम क्या होता है कि ये मोटर जो थ्री फेस की मोटर होती है और रिले का जब हम स्विच ऑन करते हैं और रिले इसके अंदर जो बत्ती लगा के देते हैं वो बत्ती जगती है, तो क्या होता है कि जो मोटर है ना वो उल्टी घूमती है। उल्टी घूमने से क्या होता है कि मोटर उल्टी घूमती रहेगी और पेट्रोल अंदर जाएगा नहीं, हम गैस देंगे तो ना मोटर ख़राब होगी और इधर से गैस मिलती रहेगी गाड़ी को और अपनी गाड़ी पेट्रोल पे नहीं चलने के बजाय गैस पे चलती रहेगी। जैसे ही हम स्विच को उसको है ना ऑन करते हैं तो क्या होता है कि अपनी मोटर है ना वो सीधी घूमने लगती है। बाकी इसके अंदर कोई फंडा नहीं है, बस मोटा मोटा आप ये समझ लीजिए कि थ्री फेस की मोटर है, डीसी मोटर है। किसी भी दो तार को बदल के आप मोटर को उल्टा घुमा दीजिए। तो आप ये रिले है ना, ये रवि मनालिया जैसे लोगों से मंगवाना बंद कीजिए। दूसरा, ये घर पे तैयार कीजिए। तीसरा, अगर ये रिले आपको नहीं लगानी तो आप अपनी गाड़ी के तीन wire वाली में से दो तारों को आपस में बदल दीजिए और उनके बदलने से क्या होगा कि आपकी मोटर उल्टी चलेगी, मोटर ख़राब भी नहीं होगी, उल्टी चलेगी तो गाड़ी को तेल नहीं मिलेगा। ये रिले सिर्फ इतना ही काम करती है कि इसका स्विच ऑन करते हैं तो उसको कमांड मिलती है, वो सीधी चलती है। और स्विच जब इसका हम ऑफ करते हैं तो क्या होता है कि उसको मोटर को वो उल्टा घुमाता है। दो wire वाली है, उसके अंदर आपको कुछ नहीं करना, एक wire को बीच में से कट कीजिए, उसके अंदर बीच में एक स्विच लगा दीजिए और आपकी गाड़ी पेट्रोल और गैस पे चलती रहेगी। वीडियो मेरे को बनानी बहुत ही कम आती है, मैंने सिर्फ ये वीडियो आप सभी दोस्तों के लिए बनाई है क्योंकि आप फालतू का पैसा बर्बाद कर रहे हो। पचास रुपए की आइटम के आप रवि मनालिया जैसे लोगों को इतने सारे रुपए, आठ सौ आठ सौ सात सौ सात सौ रुपये दे के मेरे को ये अच्छा नहीं लगा, इसलिए मैंने वीडियो बनाई। मैं पिछले तीन साल से गैसकेट गाड़ियों में फिट कर रहा हूँ, किसी प्रकार की कोई समस्या गाड़ियों में नहीं आती है। जो डरते हैं वो ना डरें, तीन साल से मेरी खुद की बाइक चल रही है। फतेहाबाद हरियाणा, हरियाणा का फतेहाबाद ज़िला है, उसके अंदर हम अपनी सेवा दे रहे हैं। किसी बाइक को लगानी हो तो व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकता है। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक।